सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका HELP IN HINDI में और मेरा नाम मनीष। और दोस्तों, आपने MX player का नाम तो सुना ही होगा, जिसमें आप फ्री में बहुत सारी वेब सीरीज देख सकते हैं, मूवीज देख सकते हैं और बहुत सारे वीडियोस देख सकते हैं। तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जो MX player है वो एक indian app है। शुरुआत में इसको साउथ कोरियन कंपनी ने डेवलप किया था, लेकिन उसके बाद इसको टाइम्स इंटरनेट मीडिया, जो कि इंडिया की कंपनी है, उसने इसको खरीद लिया था और तब से ये इंडिया का ही है। तो दोस्तों, उसी MX player ने एक file sharing app launch किया है जिसका नाम है MX share karo। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, सीधी बात नो बकवास। तो दोस्तों, इस ऐप का नाम है MX share karo। 3 जुलाई 2020 को ये लॉन्च हुआ था और इसकी अभी 4.7 स्टार रेटिंग है, 3 MB इसका फाइल साइज है और अभी तक ये 50,000 से भी ज़्यादा बार डाउनलोड हो चुका है। ये ऐप आपको अभी ट्रेंडिंग में देखने को मिल जाएगा और इसको डेवलप किया है MX media ने, जो कि टाइम्स इंटरनेट मीडिया की एक कंपनी है। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं इसके कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले चीज़ इसमें जो आपको है क्लीन यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा और बहुत ही सिंपल यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा। दूसरी चीज़ ये है कि इसमें आपको एक भी ऐड देखने को नहीं मिलेंगे। तीसरी चीज़ ये है कि इसका साइज़ जो है वो बहुत कम है, केवल 3 MB का ये ऐप है। चौथी चीज़ ये है कि अगर आप MX player को यूज़ करते हैं तो ये आपको इनबिल्ट मिल जाएगा, मतलब आपको इसको डाउनलोड करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये आपको MX player के अंदर ही मिल जाएगा। और पांचवी चीज़ ये है कि इसमें जैसे ही कोई वीडियो या ऑडियो आप सेंड करते हैं तो उसको आप डायरेक्टली प्ले कर सकते हैं MX player से। तो ये तो रहे इस ऐप के कुछ एडवांटेजेस। अब बात कर लेते हैं कि इसमें आपको डिसएडवांटेजेस क्या क्या देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, डिसएडवांटेजेस की बात करें तो इसमें आप कोई डॉक्यूमेंट सेंड नहीं कर सकते हैं, ना ही कोई इंटरनल फाइल सेंड कर सकते हैं। मतलब अगर आपके पास कोई इंटरनल मेमोरी में कोई फाइल पड़ी है तो उसको आप सेंड नहीं कर सकते हैं। इसमें आप केवल अभी ऑडियो, वीडियो, फोटोज़ और ऐप्स को सेंड कर सकते हैं, बाकी और किसी चीज़ को अभी सेंड नहीं कर सकते। दोस्तों, दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि इसको आप PC के साथ कनेक्ट नहीं कर सकते हैं, मतलब आप कोई भी फाइल PC के साथ शेयर या रिसीव नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों, क्योंकि कुछ दिनों पहले ही लॉन्च हुआ है तो जो इसके डेवलपर हैं वो वादा करते हैं कि ये दोनों फीचर भी आपको जल्द से जल्द इसमें देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए अब देख लेते हैं इसको थोड़ा यूज़ करके। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये ऐप है MX share karo, इसको हम ओपन करते हैं। तो इसका आप इंटरफेस देख सकते हैं कि बड़ा ही क्लीन है और बड़ा ही अच्छा देखने में लग रहा है। और यहाँ 3 डॉट पर हम जाएंगे तो यहाँ से आप change default folder path set कर सकते हैं, मतलब आपकी जो फाइल है वो कहाँ सेव होनी है वो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। और उसके नीचे आपको देखने को मिल जाएगा शेयर हिस्ट्री, जो जो आपने फाइल सेंड करी है उसकी हिस्ट्री यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। और उसके नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर इनवाइट फ्रेंड्स है, तो अगर आपको MX share karo app जो है किसी को सेंड करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं ब्लूटूथ को यूज़ करके। और बाकी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक बटन दिख रहा है, ये जैसे ऊपर करेंगे आप यहाँ से सेंड कर सकते हैं और यहाँ नीचे करेंगे तो आप रिसीव कर सकते हैं। तो चलिए हम कुछ फाइल सेंड करके देखते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि जो मेरे पास दूसरा फ़ोन है उसमें MX player install है, तो मैं इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आप यहाँ 3 डॉट पर जाएंगे और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा फाइल ट्रांसफ़र, तो उस पर हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो इंटरफेस है वो MX share karo का ही आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप क्या करते हैं, यहाँ ऊपर सेंड पर जाते हैं और यहाँ से कोई भी फाइल को चूज़ कर लेते हैं। हम किसी ऐप को चूज़ कर लेते हैं और यहाँ से शेयर now पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर कुछ आपको परमिशन अलाउ करने पड़ेंगे तो हम अलाउ कर देते हैं। और परमिशन अलाउ के बाद दूसरे फ़ोन में हम यहाँ रिसीव पर जाते हैं और यहाँ पर भी कुछ परमिशन है वो अलाउ कर देते हैं हम। और उसके बाद यहाँ पर एक QR code आ जाएगा, उसको यहाँ स्कैन QR code पर जाकर हम स्कैन कर लेते हैं।
तो अब आप देख सकते हैं कि जो फाइल है वो यहाँ पर सेंड हो रही है। तो आप देख लेते हैं कि इसमें कितना टाइम लगता है। 100 MB इसका फाइल साइज़ है, तो देख लेते हैं ये कितनी देर में इसको शेयर करता है। तो आप देख सकते हैं कि इसने 100 MB की फाइल को 14 सेकंड में पूरी तरह से सेंड कर दिया है। तो दोस्तों इस तरह से आप MX share karo का यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों बस आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और नए हो तो यार सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो thanks for watching, thank you.